मेरा नाम स्रिष्टी है आज मेरा क्लास तेंथ का एसेश्टी का जो पहला चेप्टर है Rise of Nationalism in Europe उसका Question-Answer Series देखेंगे तो यहाँ पर देखिए Question-Answer Series में पहला क्या है? Tick the correct option तो यहाँ देखिए पहला question क्या है? Political system in which monarchical government has total power at all times is referred to as मतलब ऐसा political system जिस monarchical government में काफी ज़्यादा power मिलती है और इसमें क्या होता है? देखिए उसके लिए कौन सा word यूज होता है? तो उसके लिए word यूज होता है अपसलूटिज्म अपसलूटिज्म का यही मतलब होता है ऐसा monarchical government जिसमें power काफी ज़्यादा आप यूज कर सकते हैं without any restriction उसके बाद देखिए डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है डेमोक्रेसी, a government for the people, of the people, by the people इस वर्ड इस गिबेन बाइ 16 प्रेसिडेंट आप USA अबराहम लिंकन आप देखिए USA के जो 16 वे नंबर के प्रेसिडेंट है अबराहम लिंकन जी उनके द्वारा ये वर्ड दिया गया democracy that means लोक्तंत्र अब भारत सबसे बड़ा लोक्तंत्र देश है उसके बाद यहां पर देखिए autocracy का क्या मतलब होता है a country ruled by one person a country ruled by one person ruled by one person one person ऐसी country जो एक परसन के द्वारा rule की जाती है who has complete power जिसके पास काफी ज़्यादा पावर होती है उसका क्या मतलब होता है autocracy उसके बाद question number second देखेंगे in 1789 France was full-fledged territorial state under the rule of मतलब 1789 में France में full-fledged का मतलब समाप्त होना क्या मतलब होता है समाप्त होना that means Ind होना क्या खतम हुआ था France से an absolute monarch monarch की system वहां से 1789 में France से खतम हो चुका था तो monarch का मतलब क्या होता है ruled by king king or queen इसका मतलब होता है राजा के द्वारा या रानी के द्वारा जो वहां पे सरकार होती है उसको क्या बोलते है monarch बोलते हैं जो 1789 में France से खतम हो गया था उसके बाद देखे question number 3 क्या है which of the following is not European country European country नहीं है इतली, France, Germany, USA में कौन सा European country नहीं है तो USA is not European country अब यहां पे देखे इतली का कैपिटल क्या है Rome है France का कैपिटल क्या है Paris है Germany का कैपिटल क्या है Berlin है और USA का कैपिटल क्या है Washington DC है DC का मतलब district of Columbia उसके बाद देखे question number 4 Napoleon introduced the civil code in which year Napoleon ने civil code कब लाया France में तो 1804 में Napoleon ने क्या लाया civil code लाया उसके बाद देखे वाटरलू हुआ था जहां पर नेपोलियन बोनापाट हार गया था प्रैप कंट्री से उसके बाद 1799 में देखे क्या हुआ था सीजिंग दा पॉलिटिकल पावर बाइन बोनापाट इसका मतलब 1799 में नेपोलियन बोनापाट ने फ्रांस के जितने भी पॉलिटिकल पावर थे वो अपने अंदर सीज कर लिया था है नहीं अधिकार जमा लिया था 1789 में क्या हुआ था फ्रेंच रिबैलुशन हुआ था क्या हुआ था फ्रेंच रिबैलुशन हुआ था उसके बाद देखें यहां पर कुशन नमबर 5 है थी पेट्रॉइट कंट्रीपिटेट टू दा यूनिफिकेशन आफ इटली विच वाज नॉट वन आप देव इसका मतलब यह होता है कि इटली के एकी करण में कौन से पेट्रॉइट का यूगदान था और इनमें किसका नाम नहीं आता है तो देखें मेजनी, गारवाल्डी, कैनबर तीनों का इटली के एकी करण में यूगदान था लेकिन लुईस फिलिप्स का यूगदान नहीं था तो अब देखें मेजनी को क्या बोलते हैं सोल आफ इटली बोलते हैं यानि कि इटली की आत्मा बोलते हैं गारवाल्डी को देखे क्या बोलते हैं Sword of Italy बोलते हैं यानि की इटली का तलवार बोलते हैं और काइनगोर को क्या बोलते हैं Brain of Italy इटली का दिमाग बोलते हैं अब देखे कोश्चन नमबर 6 क्या है By which name is the Turkish Empire generally known as Turkish Empire को और किस नाम से जाना जाता है तो उसको Ottoman Empire के नाम से भी जाना जाता है अब देखे तरकी का नया नाम क्या है तुर्किये तुर्किये इसका अब नया नाम हो गया है अब देखे उसके बाद कोश्चन नमबर 7 क्या है Which Italian Patriot organize a group of soldiers known as red shirt मतलब कौन से Italian Patriot ने जो उसके group of soldiers थे उसको red shirt के नाम से जाना जाता था या पिर वो लोग red shirt पहनते थे तो उनका नाम था Garvaldi Garvaldi जिनको हम लोग क्या बोलते थे Sword of Italy भी बोलते है ऐसे ही question answer series के लिए आप हमारा next video देखेगा अभी के लिए thank you so much